Hello friends, welcome to SafaltaMantra. दोस्तों, बेसिक शिक्षा से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण न्यूज़ अपडेट आप लोगों को देनी थी, जिसको लेकर आप लोग पिछली क्लासेस से वीडियो में कमेंट भी कर रहे हैं और साथ ही साथ व्हाट्सएप पर भी बात कर रहे हैं। तो आज से संबंधित जितनी भी न्यूज़ हैं उन सभी को लेकर हम एक बार फिर से आप सबके बीच में आए हैं। तो सबसे पहले आपको क्लास को एंड तक देखना, आपके जितने भी चाहे वो उनहत्तर हज़ार भर्ती का जो कोर्ट का ऑर्डर आया है या नियमावली बनाई गई है या यूपी टेट में जो तेरह सौ से अधिक आपत्तियाँ निरस्त की गई वो किस कारण से की गई हैं, इन सब पर हम लोग चर्चा करेंगे। अंत तक जुड़े रहिएगा, क्लास को देखिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात करेंगे उनहत्तर हज़ार भर्ती की आठ जनवरी की जो डेट लगी थी उसका आदेश जारी हो गया है। यानी कि आप लोगों ने व्हाट्सएप पर देख भी लिया होगा, इंग्लिश में एक आदेश की पीडीएफ या कह सकते हैं फ़ोटो आप लोगों ने देखी होगी, लेकिन उसके अंतर्गत क्या कहा गया है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे, क्या बात हुई है। इसका दूसरी खबर है कि नियमावली, कल काफ़ी जोर तोड़ पर शिक्षक भर्ती की नियमावली को लेकर खबर आ रही थी, उसके बारे में अगली बात होगी और इसके बाद कुछ अन्य खबरें हैं उनको भी हम लोग देखते रहेंगे। सबसे पहले देखिए, आप लोगों का जो ये केस लगा था अठारह जनवरी को कोर्ट नंबर एक में लगा था। इसमें आप लोग देख सकते हैं ऑनरेबल जज पंकज जी और जौहरी जी, ये दोनों लोग डबल बेंच में बैठे हुए थे। तो इसमें देखिए साफ साफ क्या लिखा गया है, this matter was heard at length and therefore today the matter has again been listed for hearing. यानी काफ़ी टाइम से मैटर चल रहा है, आज इसकी डेट लगी है फिर से। As suggested by the learned senior counsel for petitioner and the order passed by honourable apex court, we direct the learned counsel for the respective parties to file their written argument. Main point यहीं पर लिखा गया है कि उन्होंने प्रत्येक सभी पार्टियों से जितनी भी रिस्पेक्टेड पार्टीज़ हैं केस को लेकर, वो सभी अपना लिखित आर्ग्यूमेंट यानी कि जो कुछ भी बातें देनी है वो सब आपको लिखित सबमिशन देना होगा, ये लिखा गया है। ऑन और before the next date to cut short, यानी कि केस को छोटा करने के लिए, केस को ज़्यादा ना खींचने के लिए नेक्स्ट डेट तक या उसके पहले अपना रिटर्न आर्ग्यूमेंट सभी जज सभी वकील लोग तैयार कर लें। And so that the matter may be decided earliest. यानी कि मेन पॉइंट आपका यही लिखा गया है और मेन जज साहब ने यही कहा है कि जब तक नेक्स्ट डेट आती है आप लोग अपना लिखित सबमिशन तैयार कर लें, तो जल्द से जल्द इसको लेकर फैसला सुना दिया जाए, क्योंकि काफ़ी समय से ये चल रहा है और बहुत दिन से मामला अटका हुआ है, अभी तक कुछ हो नहीं पाया है। तो उम्मीद करते हैं कि तेईस तारीख को ज़रूर कुछ पॉजिटिव न्यूज़ मिलेगी, पॉजिटिव अपडेट मिलेगी। देखते हैं जज साहब आगे क्या इसमें कहते हैं और आगे क्या फैसला आता है, कितना और समय लगता है। डेट लगी हुई आपकी तेईस एक दो हज़ार बीस को सवा दो बजे, सवा दो बजे आपका ये मामला सुना जाएगा। जो भी इसकी आगे की रिपोर्ट होगी, जो भी अपडेट होगी, वो आपको तुरंत उसी दिन बिल्कुल सटीक अपडेट दे दी जाएगी, एकदम सटीक जानकारी के साथ। हम आप सबके बीच सिर्फ इसीलिए आते हैं कि आप लोग फेक न्यूज़ से बचे रहें। जैसे ही कोई न्यूज़ मिलती है तुरंत आप लोगों को इन्फॉर्म कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको बता दें, सुबह सात बजे डेली आपके लिए करंट अफेयर की बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस लेकर आ रहे हैं, आगामी आपके सुपर टेट में भी करंट अफेयर आएगा, बीईओ का जो खंड शिक्षा अधिकारी का एग्जाम होने वाला वो भी आएगा, यानी कि करंट अफेयर आपका जितने भी एग्जाम में कहा जाए सभी में पूछा जाता है। तो दोस्तों बात इसी की हम लोग कर रहे हैं। सुबह सात बजे डेली क्लास आपके लिए लेकर आते हैं, बस आपका काम इतना है, अधिक से अधिक शेयर करते रहना है। अब दूसरी खबर आई थी कि नियमावली तैयार हो गई है, यानी कि अब आप लोगों के लिए एक आयोग तैयार कर दिया गया। जितने भी आगे की वैकेंसीज होंगी, चाहे वो आपकी प्राइमरी की हो, अपर प्राइमरी की हो, जूनियर की हो, या फिर इंटर कॉलेज की हो, या फिर विश्वविद्यालय की हो, अब ये सभी भर्तियाँ आपकी इस आयोग के माध्यम से भी भरी जाएंगी। यानी कि उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग की नियमावली गठित कर दी गई है, शासन की जो रिपोर्ट है शासन को भेज दी गई है, यानी कि इसका पूरा ड्राफ्ट तैयार हो गया है, नियमावली तैयार है और हम उम्मीद कर सकते हैं कि हो सकता है जो आपकी चार हज़ार भर्ती की पीएनपी को कहा गया है, ये भर्ती भी अगर तब तक नियमावली बिल्कुल शासन से बिल्कुल तैयार होकर आ गई, साइन मोहर होकर आ गई, तो पीएनपी से हटकर ये जो चार हज़ार जूनियर की वैकेंसी है वो भी शायद इस आयोग को ही दे दी जाए। अब सबसे बड़ी बात जो इसमें आई थी वो ये कहा गया था कि ये जो आपकी नियमावली के अंतर्गत मुख्य रूप से बात आ रही है लिखित परीक्षा होगी। यहाँ देखिए लिखा बेसिक शिक्षा के विद्यालयों में भी लिखित परीक्षा से होगी भर्ती। इसको लेकर बहुत ही कन्फ्यूजन है, सबसे ज़्यादा अगर कोई मैसेज आए हैं तो इसी को लेकर आए हैं। तो दोस्तों देखिए अभी तक जैसी उम्मीद थी कि पेपर जो होगा आपका ऑब्जेक्टिव ही होगा, उसी को लिखित लिख दिया गया, लेकिन जहाँ तक कि मुझे लगता है पेपर जो आपका होगा पूरा ऑब्जेक्टिव ओएमआर बेस्ड होगा, क्योंकि अड़सठ पाँच सौ भर्ती जो आपकी हुई थी वो आपकी लिखित बेस्ड हुई थी, तो उसमें काफ़ी परेशानी हुई, काफ़ी रूप में वो भर्ती देखी गई, आंसर में भी काफ़ी बदलाव देखे गए। इस वजह से जहाँ तक की उम्मीद है ये भर्ती जो आपकी होगी लिखित इसीलिए लिख दिया गया है कि ओएमआर बेस्ड भर्ती होगी, लेकिन हंड्रेड परसेंट अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है जब तक कि पूरा नोटिफिकेशन जारी नहीं होता। नोटिफिकेशन तो बाद में जारी होगा, पहले आयोग की पूरा शासन से रिपोर्ट आकर के गठित हो जाए, साइन हो जाए, उसके बाद देखना होगा कि आगामी जो भी भर्तियां होंगी वो क्या इसी आयोग से कराई जाएंगी या फिर इनमें भी कोई परिवर्तन किया जाएगा, ये तो देखने वाली बात है। लेकिन दोस्तों अभी तक जो भी खबर थी लिखित परीक्षा को लेकर कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जहां तक कि मुझे लगता है 99% आपकी भर्ती होगी ओएमआर बेस्ड ही होगी, क्योंकि काफ़ी परेशानी पहले ही हो चुकी है। इसके अलावा आपको बता दें कि ये जो भी एग्ज़ाम होंगे वो सभी एग्ज़ाम आपके शिक्षक भर्ती से रिलेटेड एग्ज़ाम अब सिर्फ सेवा चयन बोर्ड के द्वारा ही किए जाएंगे, चाहे वो आपका उच्चतर हो या माध्यमिक हो या किसी भी स्तर की बेसिक शिक्षा की भी भर्तियां हों। ये देखिए लिखा गया है कि बेसिक शिक्षा विभाग के विद्यालयों में भर्ती भी इसी आयोग के माध्यम से कराने का सुझाव है। इस तरह से माध्यमिक उच्च शिक्षा सहायता प्राप्त शिक्षण व बेसिक शिक्षा के सभी भर्तियां जो भी होंगी वो इसी आयोग के माध्यम से ही होंगी, ये इसके अंतर्गत है। और साथ ही साथ देखिए लिखा गया विभाग के विद्यालयों में भर्ती लिखित परीक्षा से होगी, जबकि माध्यमिक और उच्च शिक्षण संस्थानों में भर्ती के लिए लिखित परीक्षा के साथ साथ साक्षात्कार भी होगा। तो दोस्तों, लिखित परीक्षा इसी रूप में लिख दिया गया है। आप निश्चिंत रहिए, अपनी जैसे तैयारी कर रहे हैं उसी आधार पर करते रहिए। पेपर आपका ओ एम आर बेस्ड ही होगा और जो आपका सिलेबस है, सिलेबस में भी ज़्यादा कोई परिवर्तन नहीं होगा, तो इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मेन चीज़ जो आपको न्यूज़ जाननी थी वो जान ली। आयोग में कौन-कौन है इससे आपको ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। जो मेन न्यूज़ थी वो आप लोगों को बता दी गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यूपी टेट में जो आपत्तियाँ दर्ज कराई गई थी उसमें 1340 आपत्तियाँ खारिज हो गई। तो काफ़ी लोग पूछ रहे हैं क्या अंक बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे। तो मेन पॉइंट पर आते हैं दोस्तों, ये आपत्तियाँ वो वाली खारिज हुई जिन्होंने शुल्क जमा नहीं किया था, यानी कि पाँच सौ रुपये फीस रखी गई थी। तो पाँच सौ रुपये फीस के बाद टोटल मिलाकर के तेईस सौ चौहत्तर आपत्तियां आई थी, जिनमें से एक हज़ार चौंतीस आपत्तियों में लोगों ने शुल्क जमा किया था और तेरह सौ चालीस आपत्तियां बिना शुल्क के थीं। तो इन तेरह सौ चालीस आपत्तियों को खारिज किया गया और कोई बात नहीं है, इसलिए आप लोग जिन्होंने शुल्क जमा करके आपत्ति कराई है उनको या तो अगर आपत्ति सही मानी गई तो उनके पाँच सौ रुपये भी रिफंड हो जाएंगे और साथ ही साथ उनको अंक भी मिलेगा। और अंक की बात करें दोस्तों तो जितने भी लोग हैं, अगर कोई भी आंसर की में संशोधन होगा, आपत्ति मानी जाती है तो उसका लाभ सभी अभ्यर्थियों को मिलेगा, सिर्फ आपत्ति करने वाले अभ्यर्थियों को नहीं मिलेगा। आपत्ति करने वालों को लाभ ये हो जाएगा कि उनका जो पाँच सौ रुपये फीस लगी है वो रिफंड कर दी जाएगी और बिना किसी फीस के आपके अंक बढ़ जाएंगे। सिर्फ इतना ही फ़ायदा है। और आपत्तियाँ जो ली गई हैं फीस के साथ उनमें विशेषज्ञों की राय ली जा रही है, उनको निस्तारित किया जा रहा है। इसके बाद आपकी जो संशोधित आंसर की आएगी वो इकतीस जनवरी को आएगी, तो आप लोग निश्चिंत रहिए, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इकतीस जनवरी के बाद उसमें कोई भी संशोधन नहीं होगा। अब देखना होगा कितने अंकों तक पीएनपी इनमें संशोधन को स्वीकार करती है। पहली बात तो इस प्रकार की गलतियां नहीं करनी चाहिए और अगर गलतियां होती हैं तो पूर्ण रूप से प्रत्येक गलती को सही कर सही करना पीएनपी का एक ये लक्ष्य होना चाहिए। साथ ही साथ बताया जा रहा है कि लगभग तीस प्रश्नों में आपत्तियां की गई हैं और दस प्रश्न शायद जूनियर में हैं जिनमें आपत्तियां की गई हैं। तो अब देखना होगा तीस प्रश्न तो नहीं, लगभग तीन से चार अंक क्वेश्चन ऐसे लग रहे थे जिनमें नंबर बढ़ने की पूरी संभावना है। और उम्मीद भी यही करते हैं कि अगर कोर्ट केस से बचना है पीएनपी को, यूपी टेट दो हज़ार उन्नीस की भर्ती को बचाना है कोर्ट केस से, तो तीन से चार जो मुख्य प्रश्न है उनमें अंक देना ही पड़ेगा, नहीं तो बाद में कोर्ट का मामला निश्चित तौर पर होगा, जैसा कि अभी तक के सभी यूपी टेट के मामलों में हुआ है। इसका जो रिजल्ट होगा आपका सात फरवरी को आएगा और इसके बाद उम्मीद जताई जा रही है सात फरवरी के बाद आपकी वैकेंसी भी आ सकती हैं। चार हज़ार जो जूनियर की वैकेंसी आने वाली है सुपर टेट के माध्यम से, जिसकी आपकी भर्ती होगी, वो इसके अंतर्गत ली जाएंगी। तो ये देखिए एक हज़ार चौंतीस आपत्तियां जो हुई हैं, जो फीस के साथ हुई हैं, उसमें 915 प्राइमरी में हुई हैं और 119 आपत्तियां जूनियर में भी हुई हैं। तो जो लोग जूनियर में हैं निश्चिंत रहिए, एक या दो अंक बढ़ने की संभावना जूनियर में भी है। मैंने सिर्फ प्राइमरी का ही आपको बताया था। ये देखिए लिखा है 40 प्रश्नों पर आपत्ति हुई थी आपके प्राइमरी में और जूनियर में हुई थी 24 प्रश्नों पर आपत्ति। और ये देखिए जिन्होंने पूरी प्रक्रिया नहीं की थी उनकी आपत्तियों को खारिज किया गया, सभी की आपत्तियां खारिज नहीं की गई हैं। शिक्षा मित्रों को लेकर अभी जो केस सुप्रीम कोर्ट के केस का नतीजा आया था आपको बता दिया था, उसको लेकर उसमें कोई भी संशोधन नहीं हुआ था। जो आपका पिछला फैसला था सेम टू सेम वही फैसला दोहरा दिया गया था। सिर्फ ये कह दिया गया कि छः माह छः वीक में भर्ती प्रारंभ करके छः मंथ में उस भर्ती को पूरा कर दिया जाए जितनी भी सीट खाली हैं। अब देखना होगा कि सिर्फ उनहत्तर हज़ार भर्ती पर ही कहा गया है या इसके अलावा जो पद बचे हुए हैं वो सभी भर्तियों को ऐड करके एक और भर्ती निकाली जाएगी। ये तो सरकार के ऊपर है, कब क्या हो पाएगा उसमें कुछ नहीं कहा जा सकता, सिर्फ हम लोग उम्मीद कर सकते हैं। आप लोग तैयारी करते रहिएगा दोस्तों पूरी आपकी अच्छे से। करंट अफेयर की क्लास डेली सात बजे बिना किसी देरी के आ जाती है। Teligram Group से जुड़ जाइए, वहाँ आपको सभी क्लासेस के लिंक दे दिए जाते हैं। अच्छे से जुड़े रहिए, तैयारी करते रहिए। और जो क्लासेस आपकी दूसरी आने वाली हैं, अभी आप लोग ज़्यादा सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, क्लास नहीं देख रहे हैं, इसी वजह से क्लासेस को लेकर नहीं आ रहे हैं, सिर्फ करंट अफेयर की क्लास लेकर आते हैं। अगर आप लोग चाहेंगे कमेंट बॉक्स में बताइएगा तो आपकी पूरी सुपर टेट की बीईओ की तैयारी की क्लासेस भी जल्द स्टार्ट कर दी जाएंगी। उसके लिए आपके सहयोग की बहुत ज़रूरत है, तो इसके लिए जल्दी सबसे पहले तो क्लास को अधिक से अधिक लाइक करते रहें, कोई डाउट हो तो उसे कमेंट करें, क्लास को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास में लगे हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। Thank you दोस्तों, गुड बाय। मिलते हैं कल सुबह सात बजे की करंट अफेयर 21 जनवरी की क्लास में। Thank you दोस्तों, लिंक नीचे दिए गए, क्लासेस देखते रहना।